साथ क्यों स्री नाराण गुरु ने हमें मंत्र दिया था अवरू जाथी अवरू मथम अवरू देवं मनुशां उन्होंने वन काश्ट वन रिलिजिन वन गौड इसका आवान किया था अगर हम नाराण गुरु जी के इस आवान को बहुत गुड़ता से समझें इसके भीतर चिपे संदेश को समझें तो पाएंगे कि उनके इस संदेश से आत्म निर्भर भारत का भी मार्ग बनता है हम सभी की एकी जाती है भारतियता हम सभी का एकी धर्म है सेवा धर्म अपने कर्तवियों का पानन हम सभी का एकी इश्वर है भारत मा के 130 करोड से अधिक संदान स्री नारायन गुरी जी का वन कास वन रिलिजिन वन गड़ आवान हमारी राष्ट भक्ति की भावना को एक आध्यात्मिक उचाई देता है हमारी राष्ट भक्ति शक्ति का प्रदर्शन नहीं बलकि हमारी राष्ट भक्ति मा भारती की आराधना कोटी कोटी देश वाश्यों की सेवा साधना है हम इस बात को समझते हुई आगे बढ़े सिनान गुरुजी के संदेश का पालन करे तो दुनिया की कोई भी शक्ति हम भारतियों में मदवेज पादा नहीं कर सकती और यह हम सब जानते हैं कि एक जूट हुए भारतियों के लिए दुनिया का कोई भी लक्ष असंबव नहीं है